नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं फटाफट आज के इस वीडियो के अंदर कौन सा कौन सा कंपनी है। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है जुबिलेंट फूडवर्क। देखिए जुबिलेंट फूडवर्क आप सभी जानते हैं, इस कंपनी एक अ, मतलब, अ, एक ऐसी कंपनी है जिसके बारे में बात करूँ तो एक फूड सर्विसेज कंपनी है। तो फूड फूड सर्विसेज इंडस्ट्रीज में कितने सारे लीडर्स कंपनी है, जैसे आप देखेंगे देवयानी इंटरनेशनल लिमिटेड है, वेस्ट लाइफ फूड्स है। तो इस तरीके से अलग-अलग कैटेगरीज का कंपनी है। तो जुबिलेंट फूड उनमें से सबसे बड़ा एक कंपनी है और इसका मार्केट कैप भी 34,000 करोड़ के आसपास है। तो इस कंपनी के ऊपर खासियत क्या क्या है मैं आपको बता दूं कि कंपनी इसके ऊपर मैंने एक ट्रेड लिया था, वो ट्रेड अभी तक देखा जाए तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया। अगर मैं आपके साथ शेयर करूँ वो ट्रेड को तो आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या बना था, एक कप बना, उसके बाद एक हैंडल, फिर से एक हैंडल बना, फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी हुआ था। उसके बाद देखिए जब भी यहाँ पे रिट्रेसमेंट किया और तब मैंने एंट्री लिया और ऊप-, नीचे भी आया था और उसके बाद धीरे धीरे के ऊपर गए, फिर से नीचे आया। देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, जो पैटर्न यहाँ पे क्रिएट हो रहा है, ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। अगर मैं डाउन साइड से आप तक, आप तक देखूँ तो हाई बना, फिर से लो बना, फिर से हाई बना, लो बना, हाई बना, लो बना, हाई बना, लो बना, और ये जो रेंज बन रहा है इस रेंज को ध्यान देना। इस रेंज को अगर देखेंगे तो एक वो रेंज बन रहा है जो रेंज कंपनी को एक स्ट्रांगली सपोर्ट बनाते जा रहा है, स्ट्रांगली बार बार वो सपोर्ट को फेस कर रहा है। इसका मतलब जो मतलब बहुत सारे लोग मुझे कमेंट्स किया है कि सर अभी क्या करूँगा क्योंकि ऊपर गया उसके बाद टारगेट के नज़दीक गया था, उसके बाद रिवर्सल हो गया, मैं एग्जिट कर लेता तो अच्छा होता। देखिए हर किसी का अलग-अलग ओपिनियन है। मैं जिस बेसिस में एंट्री लिया हूँ, जब तक मेरा टारगेट, जब तक मेरा टारगेट 620 लेवल्स तक ना जाते, मतलब ना देखने को मिले, तब तक मैं टारगेट बुक नहीं करूँगा। और मैं हमेशा रूल्स को फॉलो करके चलता हूँ, चाहे मुझे वहाँ पे स्टॉप लॉस हो कुछ भी हो, क्योंकि मैं ट्रेड सिर्फ इसी वजह से नहीं लिया कि टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स में कप विथ हैंडल पैटर्न्स बना था। मैं ट्रेड इसलिए लिया क्योंकि कंपनी के परफॉर्मेंस मुझे अच्छा लगा। जैसे क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो सेल्स पिछले सालों की तुलना से इस बार अच्छा खासा सेल्स बढ़ा। एक्सपेंस को मेंटेन करने के बाद कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन में थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला। फिर भी ये बताया जा रहा है कि कंपनी का नेक्स्ट जो क्वार्टर आने वाला है वहाँ पे भी कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉसेस का जो मार्जिन है वो थोड़ा सा, आ, डाउन साइड में देखने को मिल सकता है। तो कोई बात नहीं, फिर भी मैं इस कंपनी के ऊपर बुलिश इसीलिए हूँ क्योंकि कंपनी खुद के बिजनेस के ऊपर 290 करोड़ के आसपास इन्वेस्टमेंट किया, तो जो आज तक की हाईएस्ट इन्वेस्टमेंट है। तो जब कोई कंपनी इतने ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कुछ ना कुछ तो बड़ा होने का चांसेस देखने को मिल जाता है। तो आपको इस बात को सोचना पड़ेगा, इस बात को याद रखना पड़ेगा। मेरे कहने का मतलब है कि जब भी कंपनी कुछ इस तरीके से डिसीजन लेते हैं तो उस कंपनी के ऊपर फोकस रखिए, उस कंपनी के ऊपर स्टडी करिए, उसके बाद कोई डिसीजन लीजिए। क्योंकि मैं हमेशा इस सारे पॉइंट्स को मेजर करके काम करता हूँ। जैसे देखिए इंस्टीट्यूशन खुद इस कंपनी के ऊपर होल्डिंग को बढ़ाते चले जा रहे हैं। जैसे एफ एस के पास कितना 25% होल्डिंग था, वो बढ़ के हो चुके हैं 27%, और डी एस के पास भी होल्डिंग है और पब्लिक के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग्स देखने को मिला। तो हर किसी व्यक्ति, अ, इस, इस कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहते हैं, निवेश करके रखना चाहते हैं। तो बाकी आप क्या राय रखे हैं जरूर मुझे कमेंट्स करना, क्योंकि जिस तरीके से पैटर्न क्रिएट हुआ, जिस तरीके से यहाँ पे बार बार वो हायर लो बनाते चले गए, तो इसका मतलब है कंपनी एक अपसाइड ट्रेंड में जर्नी करने के लिए तैयारी कर रहा है। तो इसके लिए थोड़ा सा तो रुकेगा, क्योंकि ऐसे नहीं कि हमेशा वो ब्रेकआउट क्या डायरेक्टली टारगेट दे देगा, ऐसे होगा नहीं। तो चलो आपके क्या राय है उसके लिए मैं इंतजार करूंगा, तो प्लीज़ आपके डिसीजन जरूर मुझे कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है राजेश एक्सपोर्ट। देखिए सबसे पहले इस कंपनी के मैं चार्ट पैटर्न्स के बारे में चर्चा करूंगा। देखिए बहुत दिनों तक मेरा एंट्री लेवल कुछ इस लेवल में है और उसके बाद करेक्शन हुआ, लगातार लगातार गिरावट हुआ और मैं ऑब्वियसली होल्ड किया और मैंने एवरेज भी किया। तो मैंने आपको ये भी बताया कि मैं ऑब्वियसली इंतजार करूंगा इस लेवल तक, क्योंकि ये लेवल कंपनी के लिए एक स्ट्रांगली क्या है, सपोर्ट है और सपोर्ट है, और इसके बाद वो अगर करेक्शन होगा, यहाँ से अगर करेक्शन होगा तो एक बड़ा फल देखने को मिल सकता है। तो राजेश एक्सपोर्ट के ऊपर इतना भारी भरकम गिरावट हो रहा है, फिर भी इस सेक्टर के बाकी कंपनीज जैसे टाइटन, जैसे, अ, कल्याण ज्वेलर्स, ये सारे कंपनी लगातार भागते चले जा रहे हैं। तो इसका मतलब है राजेश एक्सपोर्ट भी रिकवरी करेगा, इसके लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। राजेश एक्सपोर्ट इतना करेक्शन होने के पीछे, इतना बड़ा करेक्शन होने के पीछे एक ही बड़ा रीज़न है, कंपनी का सेल्स में बहुत बड़ा इम्पैक्ट। 50% सेल्स पिछले क्वार्टर के तुलना से 50% सेल्स कंपनी का कम हुआ। उस बेसिस में कंपनी का नेट प्रॉफिट के ऊपर भी बड़ा इम्पैक्ट आया। जैसे आप देखेंगे कि राजेश एक्सपोर्ट के ऊपर आप अगर देखेंगे तो कंपनी के, अ, जो सेल्स है वो सेल्स किस इस तरीके से देखने को मिले। पिछले बार तो करीबन, अ, सॉरी सेल्स जो था 80,000 करोड़ के आसपास था, वो आज बन चुके 38,000 करोड़। और एक्सपेंस को मेंटेन करने के बाद कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो 45 करोड़ के आसपास देखने को मिला। इसका मतलब प्रॉफिटेबिलिटी में एक बड़ा करेक्शन देखने को मिला है। अभी मैं इंतजार कर रहा हूँ इसके मौके, अ, बनने का, जब कोई मौका बने तो इसके ऊपर मैं जरूर कुछ डिसीजन लूँगा। क्योंकि देखिए इंस्टीट्यूशन माल बेचकर भाग नहीं रहा, इंस्टीट्यूशन खुद के होल्डिंग को कंटिन्यू कर रहा है। अगर इंस्टीट्यूशन दिसंबर मान में माल बेच देता तो मैं जरूर सोचता कि हाँ मुझे भी कुछ डिसीजन लेना चाहिए, मगर हुआ कुछ उल्टा, इंस्टीट्यूशन होल्डिंग को कंटिन्यू कर रहा है और सारे, सारे इन्वेस्टर होल्डिंग को कंटिन्यू कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ बड़ा होने का चांसेस। देखिए जब बड़े-बड़े इन्वेस्टर इतनी ज़्यादा क्वांटिटी के साथ कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो बड़ा होने का चांसेस रहेगा। हाँ मान लेता हूँ कंपनी के ऊपर बिग करेक्शन हुआ तो लोगों को यही सबसे बड़ा डाउट होता है कि शेयर में इतना बड़ा फॉल देखने को मिला तो कंपनी बर्बाद हो गया। ऐसे बिल्कुल होता नहीं है, क्योंकि आज अगर ऐसे होता तो एच डी एफ सी इतना बड़ा बैंक होने के बाद लास्ट 3 इयर्स तक कंपनी ने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया। क्या H D F C bank से इन्वेस्टर भाग गया? बिल्कुल नहीं, इन्वेस्टर टिके हुए हैं, क्योंकि वो जानते हैं जब एक लंबा जर्नी स्टार्ट होंगे तब वो रुकेगा नहीं। तो इसी तरीके से सिचुएशन को फॉलो अप करके काम करना पड़ेगा। तो मैं इस कंपनी के ऊपर बुलिश हूँ और मैं इंतजार करूंगा जिस तरीके से करेक्शन यहाँ पे हुआ, जिस तरीके से यहाँ पे करेक्शन हुआ, मैं एक बार जूम करके दिखाना चाहूँगा।
देखिए जिस तरीके से करेक्शन हुआ, बार बार इस लेवल को रिटेस्ट कर रहा है, तो मुझे नहीं लग रहा है कि ऊपर जाएगा, वो फिर से नीचे आएगा और इस लेवल को ब्रेक डाउन करके वो 225 लेवल्स तक आने का चांसेस रखेंगे। तो बाकी आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है यूपीएल। देखिए यूपीएल एक ऐसे कंपनी है इसके ऊपर हर किसी का नज़र होना चाहिए, क्योंकि यूपीएल सिर्फ केमिकल इंडस्ट्रीज़ के ऊपर नहीं है, कंपनी एग्रो केमिकल्स के ऊपर भी बिजनेस करते हैं, पेस्टिसाइड इंडस्ट्रीज़ के ऊपर भी काम करते हैं। तो कंपनी कोई छोटा मोटा कंपनी है, एक टाइम कंपनी इंडिया के नंबर वन कंपनी था, नंबर वन कंपनी था इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि आज वो नंबर वन में नहीं है, आज वो इंडिया के सेकंड लार्जेस्ट एग्रोकेमिकल्स कंपनी बन चुके हैं। क्योंकि इसका मार्केट कैप के वाइज अगर देखें तो पीआई इंडस्ट्रीज नंबर वन है, जो 51,000 करोड़ के आसपास उसका इंडस्ट्रीज पी रेशियो देखने को मिला। और यूपीएल का पी रेशियो कितना है, करीबन 41,000 करोड़ के आसपास। तो कंपनी के एक करेक्शन मोड तो जरूर दिखे और उस करेक्शन सिचुएशन में कंपनी के ऊपर एक गिरावट का माहौल भी देखने को मिला, क्योंकि कंपनी क्वार्टरली रिजल्ट को आ, मतलब कंट्रोल नहीं कर पाया, क्योंकि 12,000 करोड़ से 16 बना, उस सॉरी 13 बना, उसके बाद 16,000 करोड़ बना और उसके बाद डायरेक्टली 8,900 करोड़ बन चुके हैं। मतलब 50% कंपनी का क्वार्टर वन में 50% का प्रॉफिट सेल्स का ग्रोथ कम हो गया था और 50% सेल्स का ग्रोथ कम होने के कारण कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन भी नेगेटिव में चला गया था और नेगेटिव हुआ उसके बाद कंपनी टैक्सेस भी उस टाइम बहुत ज़्यादा दे दिया और जिसके चलते कंपनी के नेट प्रॉफिट कम हो गया। देखिए क्वेश्चन यहाँ पे बहुत बार मुझे इसको पूछा जाता है सर कि जब कंपनी का रिजल्ट ख़राब होते हैं जिस जिस क्वार्टर में, उस उस क्वार्टर में सबसे ज़्यादा टैक्सेस क्यों पे पे किया जाता है। देखिए एक साइकोलॉजी है, क्योंकि देखिए बड़े-बड़े इन्वेस्टर, बड़े-बड़े ट्रेडर्स यही करते हैं, बड़े-बड़े कंपनी यही करते हैं कि उसके अच्छे कंपनी को वो सस्ते प्राइस में लेके आना चाहते हैं। जब मार्केट के सेंटीमेंट के हिसाब से, कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस के हिसाब से मार्केट पहले से ही गिर रहा है, उसके ऊपर वो टैक्सेस को ज़्यादा पेमेंट करके प्रॉफिट को लॉसेस में दिखाकर और कम दिखाकर उसको और भी गिराते हैं। इसमें होगा क्या, अच्छे कंपनी सस्ते दामों में मिलेगा और उस जगह पे बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन और प्रमोटर खुद उस कंपनी के स्टेक को खरीदारी करेंगे। तो ऐसे बहुत बार मैंने देखा, मेरे सात साल के एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। इस तरीके से सिचुएशन आप भी चेकआउट कर लेना, जो कंपनी के ऊपर, अच्छे कंपनी के ऊपर करेक्शन हो रहा है और उसकी अगर प्रॉफिट एंड लॉस कम हो रहा है उस टाइम में वो टैक्सेस को भी ज़्यादा पेमेंट करेंगे, उसके बाद उसको गिराएंगे। जी अभी अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, राजेश एक्सपोर्ट में भी यही हुआ, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। देखिए राजेश एक्सपोर्ट में क्या हुआ, इतने दिनों तक कोई भी टैक्सेशन नहीं दिया गया, जिस बार कंपनी का सेल्स कम हो गया उसी बार देखिए चौदह परसेंट का टैक्स दिया गया। तो आप समझ सकते हैं मैं इस इस तरीके से बात क्यों बता रहा हूँ। देखिए ये सब खेल है, इसके लिए आपको भी प्रिपेयर होना चाहिए। ऐसे नहीं कि पैनिक सिचुएशन बने और आप माल एग्जिट करके निकल जाए और उस टाइम बड़े-बड़े इन्वेस्टर माल खरीद के बैठे रहे। देखिए मान ले मान लेता कि कंपनी बेकार है तो मैं खुद एग्जिट कर लेता, क्योंकि इस कंपनी के ऊपर एफ एस डी एस ने देखिए तगड़ा बाइंग करके रखे हैं, अलग लेवल का बाइंग है, एक भी शेयर उन्होंने नहीं बेचा। उल्टा एफ एस ने पिछले क्वार्टर के तुलना से इस बार ज़्यादा क्वांटिटी ऐड किए।
तो वन परसेंट का स्टेक ऐड किए। तो यही सिचुएशन को आपको समझ कर काम करना पड़ेगा। और यूपीएल के चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो मुझे अभी तक कोई ट्रेड नहीं मिला, क्योंकि जिस तरीके से एक स्ट्रांगली एक स्ट्रांगली यहाँ पे क्या बना, एक रेजिस्टेंस बना, इस रेजिस्टेंस को वो बार बार फेस किया और उसके बाद नीचे आए। तो अभी मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करूँगा यहाँ पे आप संभल कर काम करिएगा, क्योंकि मुझे लग रहा है जिस तरीके से करेक्शन हो रहा है, जब तक इस अपर साइड को ब्रेक ना करे और जस्ट जब तक इस लोअर साइड को ब्रेक ब्रेक डाउन ना करे तो कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जाएगा कि कहाँ तक जा सकते हैं, क्योंकि अभी करेक्शन मोड में है। मुझे लग रहा है कि आप थोड़ा सा नैरो होगा, इस लेवल को वो रिटेस्ट करेगा, उसके बाद कुछ डिसीजन बनेगा, आइदर वो ऊपर जा सकते हैं नहीं तो वो नीचे आ सकते हैं। तो जब इस तरीके से सिचुएशन बनेगा तब कुछ डिसीजन मैं लूँगा, फिलहाल के लिए कोई डिसीजन मेरा नहीं है। बाकी आपके क्या राय है मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ जिसका नाम है कनानी इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जो एक छोटा कंपनी है, एक नैनो कैप टाइप कंपनी है, 86,000 करोड़ के आसपास है। और इस कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो उसके बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी ने आ, एक पॉजिटिव रिजल्ट यहाँ पे क्रिएट किया, जिसके चलते मुझे लग रहा है कंपनी एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट कर दिया। वो अनाउंसमेंट क्या है, कंपनी का BONUS देने का। तो कंपनी देखिए सिर्फ BONUS यहाँ पे अनाउंसमेंट कर चुके हैं। Company one is to ten ratio का BONUS देने वाला है, हर एक के बदले दस हज़ार BONUS के हिसाब से देने वाला है। मतलब इसका जो फेस वैल्यू है, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, one is to ten ratio का BONUS है, मतलब हर दस के बदले एक शेयर मिलेगा। तो तो उसका डेट भी फिक्स किया गया है फर्स्ट ऑफ फरवरी। तो इस दिन के आ, लिए इंतजार करना और कंपनी अच्छा लगे तो ही काम करना और इसके ऊपर रिसर्च करना, उसके बाद काम करना। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।